जय हिंद फ्रेंड्स, तो हम आपके लेकर आए हैं वार्षिक परीक्षा 2023-24 का विषय विज्ञान कक्षा 9 का प्रश्न पत्र। ये प्रश्न पत्र आपकी वार्षिक परीक्षा 2023-24 के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यही क्वेश्चन पेपर आपके वार्षिक परीक्षा 2023-24 में दिखने वाला है। यही क्वेश्चंस आपको, ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एनुअल एग्जाम 2023-24 class 9 Science के क्वेश्चन पेपर में दिखने वाले हैं। तो एक एक क्वेश्चन को हम लोग अच्छे से समझेंगे और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को अच्छे से आपको याद कर लेना है। प्रॉपर इन क्वेश्चंस के आपको आंसर रट लेने हैं, तैयार कर लेना है पूरा क्वेश्चन पेपर। ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एनुअल एग्जाम में आपको दिखने वाले हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही क्वेश्चन पेपर के लिए, साथ में मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखें खंड आ में, जहां पर सबसे पहले हमको भौतिक विज्ञान के प्रश्न देखने को मिल जाते हैं। यानी कि ट्वेंटी हमको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए जाएंगे, उसमें सेक्शन वाई हमको उपखंड का, जैसे यहाँ पर भौतिक विज्ञान क्वेश्चन सबसे पहले हमसे पूछे गए हैं। जैसे पहला प्रश्न पूछा गया है, संवेग का मात्रक है। तो संवेग का सूत्र आप लोग जानते हैं, P बराबर क्या होता है, P बराबर एम बी होता है। M का क्या होता है, द्रव्यमान, V का होता है मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पर इसका होना चाहिए था किलोग्राम इंटू मीटर पर सेकेंड, लेकिन यहाँ पर हमको किग्रा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया, इसलिए ये नहीं होगा। किग्रा प्रति मीटर इंटू सेकेंड दिया, इसलिए ये भी नहीं होगा। अब यहाँ पर हमको दो ऑप्शन दिख रहे हैं, न्यूटन सेकेंड, न्यूटन प्रति मीटर। तो यहाँ पर देखिए न्यूटन कैसे बनता है, एफ बराबर क्या होता है, एम ए होता है, यानी कि द्रव्यमान और त्वरण चाहिए। द्रव्यमान को हम लोग किससे, किलोग्राम से करते, त्वरण की होती मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये होना चाहिए किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये हो गया आपका, किसका हो गया, बल का मात्रक, और बल का दूसरा मात्रक भी होता है न्यूटन। तो यहाँ पर इसको हमको बनाना पड़ेगा ये, और लेकिन हमारा है क्या, हमारे पास, हमारे पास है किलोग्राम, यानी कि P बराबर एम बी से हमको क्या मिलेगा, इंटू मीटर पर सेकेंड मिल रहा है। हमको चाहिए क्या, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि ऊपर दोनों पक्षों में क्या करें, ऊपर नीचे सेकेंड स्क्वायर का गुणा कर देंगे। तो ऊपर नीचे सेकंड का करेंगे, ऊपर सेकंड का करेंगे, तो यहाँ पर आंसर हमारा जो करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा सी वाला हो जाएगा, न्यूटन इंटू सेकेंड। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सदिश राशि होगी। तो दूरी अदिश राशि है, वेग सदिश राशि है, द्रव्यमान भी अदिश है, समय भी अदिश है। तो यहाँ पर आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर आंसर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा, वेग एक सदिश राशि होगी। नेक्स्ट है, गुरुत्वीय त्वरण जी तथा गुरुत्वीय गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी में संबंध है। तो इसमें क्या संबंध है, जी स्मॉल जी बराबर capital G M upon R square. क्या है, capital G sorry small G बराबर capital G M upon R square. तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर आंसर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, वेग परिवर्तन की दर को कहते हैं। तो वेग परिवर्तन की दर को कहते हैं त्वरण। क्या कहते हैं? वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। तो यहाँ आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा त्वरण। क्या हो जाएगा? त्वरण। यानी कि ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा, त्वरण। क्या हो जाएगा? त्वरण। नेक्स्ट है, कार्य करने की क्षमता आती है। तो कार्य करने की क्षमता आती है भोजन से, ऊर्जा से, शक्ति से, ये सभी। तो कार्य करने की क्षमता हमको किससे मिलती है? कार्य करने की क्षमता हमको मिलती है भोजन से मिलती। किससे मिलती है? भोजन से मिलती है। तो यहाँ पर आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? ए वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, भोजन। कार्य करने की क्षमता किससे आती है? भोजन से आती है। इसके बाद है निम्न में से संवेग का सही सूत्र है। तो हमने आपको बताया था P बराबर क्या होता है, एम वी। संवेग का सूत्र क्या होता है? P बराबर एम वी। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर नंबर आपका जो करेक्ट हो जाएगा वो ए आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, P बराबर एम वी। क्या हो जाएगा? P बराबर एम वी। क्या हो जाएगा? P बराबर M V, option A correct हो जाएगा। नेक्स्ट है ध्वनि की चाल सर्वाधिक होती है। तो ध्वनि की चाल सर्वाधिक होती है ठोस में, द्रव में, गैस में, ठोस व द्रव में। तो ध्वनि की चाल सर्वाधिक किसमें होती है? तो ध्वनि की चाल सर्वाधिक ठोस में होती है। किसमें होती है? ठोस में होती है। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है एक्स किरणों की खोज किसने की थी? तो एक्स किरणों की खोज यहाँ पर जो वैज्ञानिक थे Rutherford, Chadwick, Madam Curie, Goldstein, इसमें से कोई भी वैज्ञानिक नहीं है जिसने एक्स किरणों की खोज की थी, लेकिन कभी-कभी रदरफोर्ड को मान लिया जाता है। तो यहाँ पर आंसर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा, रदरफोर्ड। इसके बाद है कैल्शियम परमाणु की संख्या 20 की संयोजकता है। तो कैल्शियम परमाणु की संख्या 20 की संयोजकता कितनी है? तो इसकी संयोजकता 2 होती है। कितनी होती है? इसकी संयोजकता 2 होती है। उसके बाद नेक्स्ट है प्रोटॉन है। तो प्रोटॉन है भारी हाइड्रोजन का नाभिक मूल कण, अल्फा कण, उदासीन कण। तो प्रोटॉन क्या है? प्रोटॉन एक अल्फा कण है। क्या है? एक अल्फा कण है या फिर धनावेशित आता है, तो आप धनावेशित भी सही कर देंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? अल्फा कण। क्या हो जाएगा? अल्फा कण। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्न किरणों में से सबसे अधिक भेदन क्षमता किसमें होती है? निम्न किरणों में से सबसे अधिक भेदन क्षमता किसमें होती है? अल्फा किरणें, एक्स किरणें, गामा किरणें, कैथोड किरणें। तो किसमें होती हैं? सबसे ज्यादा भेदन क्षमता होती है गामा किरणों में। किसमें होती है? गामा किरणों में सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है। तो यहाँ पर आंसर जो आपका करेक्ट हो जाएगा वो आंसर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी करेक्ट हो जाएगा, गामा किरणें। नेक्स्ट है, बर्फ का गलनांक होता है। तो बर्फ का गलनांक होता है 100 डिग्री सेल्सियस, दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, दो तीन सौ तिहत्तर केल्विन। तो क्या हो जाएगा? अगर आपको जीरो डिग्री सेल्सियस दिया है तो वो करेक्ट हो जाएगा, या फिर दो सौ तिहत्तर केल्विन दिया जाता है तो वो करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। अगर आपसे क्वथनांक पूछा जाता है, क्वथनांक होता है सौ डिग्री सेल्सियस। क्या होता है? सौ डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पर आंसर क्वथनांक के लिए सौ डिग्री सेल्सियस, गलनांक के लिए हमारा आंसर होगा दो सौ तिहत्तर केल्विन। इसके बाद है बुझे हुए चूने का सूत्र होता है। तो बुझे हुए चूने का सूत्र क्या होता है? सी क्या होता है? उसका सूत्र होता है सी ओ एच का होल ट्वाइस। क्या होता है? सी ओ एच का होल ट्वाइस। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है उपकरण गा पर आते हैं, जहां पर हमको जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। आपकी जो बुक होती है फिजिक्स केमिस्ट्री तीन सेक्शन में डिवाइड होती है। सेक्शन सी आपका बायोलॉजी का होता है। उससे पहला क्वेश्चन है हमारा, द्विनाम पद्धति के जन्मदाता थे E H Haeckel, Robert Whittaker, Carolus Linnaeus, Darwin. तो द्विनाम पद्धति के जन्मदाता कौन थे? कैरोलस लीनियस थे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। तो मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? इसका नाम है होमो सेपियंस। क्या है? होमो सेपियंस इसका वैज्ञानिक नाम है। क्या है? होमो सेपियंस इसका वैज्ञानिक नाम है। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? यहाँ आंसर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा, होमो सेपियंस। क्या हो जाएगा? होमो सेपियंस। इसके बाद नेक्स्ट है, रक्त होता है एक प्रकार का तरल मैट्रिक्स, वसायुक्त, सरल संयोजी ऊतक, तंतुमय संयोजी ऊतक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ये होता है तरल संयोजी ऊतक। क्या होता है? तरल संयोजी ऊतक। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दो प्रकोष्ठ वाला हृदय किसमें पाया जाता है? क्या बताना है? दो प्रकोष्ठ वाला हृदय किसमें पाया जाता है? मगरमच्छ में, मछली में, पक्षी में, उभयचर में। ये किसमें पाया जाता है? ये पाया जाता है उभयचर में। किसमें पाया जाता है? उभयचर में। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है,
पौधों में हरा रंग निम्न में से किसके कारण होता है? वर्णी लवक, अवर्णी लवक, हरित लवक, ये सभी। तो पौधों में जो हरा रंग होता है वो किसके कारण होता है? तो पौधों में हरा रंग जो होता है वो हरित लवक के कारण होता है। किसके कारण होता है? हरित लवक के कारण होता है। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? सी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, हरित लवक। पौधों में हरा रंग किसके कारण होता है? हरित लवक के कारण होता है। नेक्स्ट है, स्टोमेटा पाए जाते हैं। तो स्टोमेटा पाए जाते हैं कोलेनकाइमा में, पत्ती की सतह पर, जाइलम में, फ्लोएम में। तो स्टोमेटा पाए जाते हैं, तो स्टोमेटा कहाँ पाए जाते हैं? स्टोमेटा पाए जाते हैं पत्ती की सतह पर। कहाँ पाए जाते हैं? पत्ती की सतह पर स्टोमेटा पाए जाते हैं। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। स्टोमेटा जो होते हैं, स्टोमेटा क्या होते हैं? स्टोमेटा छोटे छोटे छिद्र होते हैं जो पत्ती की सतह पर पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, शरीर की वृद्धि एवं रख रखाव के लिए आवश्यक है। तो शरीर की वृद्धि एवं रख रखाव के लिए आवश्यक है कार्बोहाइड्रेट, वसा, कार्बोहाइड्रेट वसा दोनों, प्रोटीन। तो शरीर की वृद्धि एवं रख रखाव के लिए क्या आवश्यक है? तो उसके लिए आवश्यक है प्रोटीन। क्या आवश्यक है? प्रोटीन। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा, प्रोटीन। क्या हो जाएगा? प्रोटीन, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमारे ट्वेंटी हो जाते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो आपको ओ एम आर सीट पर भरने होंगे। इसके बाद नेक्स्ट खंड बा पर आते हैं। अब हमको वर्णनात्मक प्रश्न दिखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हमसे उपखंड खाम में भौतिक विज्ञान से वर्णनात्मक प्रश्न मिलेंगे, जिसमें पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, गुरुत्वीय त्वरण जी एवं गुरुत्वीय गुरुत्वाकर्षण बल जी में संबंध स्थापित कीजिए, यानी कि स्मॉल जी और कैपिटल जी में आपको रिलेशन बताना है। इसके बाद है पंद्रह न्यूटन का बल तीन किग्रा द्रव्यमान के एक पिंड पर लगाया जाता है, पिंड कितने त्वरण से चलना प्रारंभ करेगा, मीटर प्रति सेकंड का वेग प्राप्त करने के लिए पिंड को कितना समय लगेगा। तो यहाँ पर देखिए आपको एफ दिया गया है पंद्रह न्यूटन, द्रव्यमान आपको दिया गया है तीन किग्रा, तो आपको त्वरण निकाल सकते हैं। त्वरण कैसे निकालेंगे? त्वरण निकालेंगे एफ बराबर एम एस सूत्र से। तो यहाँ पर त्वरण आपको कितना आ जाएगा? त्वरण आ जाएगा पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ जाएगा। इसके बाद हमको देखिए क्या क्या पता है, वो आगे पूछा कि बीस मीटर प्रति सेकंड वेग प्राप्त करने के लिए, तो यहाँ प्रारंभिक वेग कितना होगा? जीरो होगा। वी बराबर आपको बीस मीटर पर सेकंड दिया गया है और ए बराबर आपको पता है पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो वी बराबर you plus A T वाला सूत्र लगा के आप लोग जो है टी का मान निकाल लेंगे। क्या निकालना है? वी प्लस वी बराबर you plus A T वाला आपको सूत्र लगाना और वैल्यू आप आसानी से निकाल सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है यांत्रिक ऊर्जा किसे कहते हैं, यह कितने प्रकार की होती है, क्या बताना है?
यांत्रिक ऊर्जा किसे कहते हैं, कितने प्रकार की होती है, ये बताना है। दूसरा इसी में आपको देखने को मिलेगा तरंग दैर्ध्य से आप क्या समझते हैं, तरंग दैर्ध्य आवर्तकाल एवं तरंग की चाल का संबंध लिखिए। यानी तरंग दैर्ध्य से आप क्या समझते हैं वो लिखना, तरंग दैर्ध्य आवर्तकाल एवं तरंग की चाल का संबंध लिखिए। इसके बाद हमको छः छः नंबर के विस्तृत उत्तरीय प्रश्न देखने को मिलते हैं। जैसा विस्तृत प्रश्न आपको पहला दिया गया है, तरंगें कितने प्रकार की होती हैं, उनके एक एक उदाहरण दीजिए। अथवा गतिज ऊर्जा किसे कहते हैं, यदि पिंड का द्रव्यमान एम तथा वेग v है तो सिद्ध कीजिए कि गतिज ऊर्जा कितनी होगी। गतिज ऊर्जा हाफ एम बी स्क्वायर होगी, ये आपको यहाँ पर सिद्ध करना है। सबसे पहले गतिज ऊर्जा की परिभाषा देनी है, इसके बाद इसको सिद्ध करना है। इसके बाद आ जाता है उपखंड खा, यानी कि अब रसायन विज्ञान से प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। पहले आपसे भौतिक विज्ञान से, इसके बाद रसायन विज्ञान से। तो पहला है कैथोड किरणें क्या हैं, यह किस प्रकार उत्पन्न की जाती हैं, कैथोड किरणों के गुणधर्म भी बताइए। यानी कि कैथोड किरणें क्या हैं, यह किस प्रकार उत्पन्न की जाती हैं, उनके गुणधर्म क्या हैं वो बताने हैं। इसके मिलेंगे आपको चार नंबर। नेक्स्ट है एक तत्व एक्स का परमाणु द्रव्यमान 16.2 म्यू है, तो इस किसके किसी एक नमूने में समस्थानिक आपको दिया गया है आठ आठ एक्स सोलह और अठारह एक्स आठ का प्रतिशत क्या होगा। क्या बताना है आपको, प्रतिशत बताना है कि इस नमूने में, इसके नमूने में समस्थानिक का प्रतिशत कितना होगा। इसके बाद इसके हमको विस्तृत प्रश्न, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न दिखते हैं, यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस दिखते हैं। पहला है रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल क्या था वो बताना है। परमाणु मॉडल की क्या-क्या कमियां थी, यानी कि रदरफोर्ड परमाणु मॉडल की क्या-क्या कमियां थी वो कर सकते हैं। अथवा मैं आपको दूसरा दिया गया, अगर आप ये नहीं करते हैं तो आप दूसरा वाला कर सकते हैं। दूसरा है भौतिक व रासायनिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तनों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ क्या करना है, दोनों में से आपको कोई एक आंसर करेक्ट कर देना है, जो आपको आता हो वो आप एक कर सकते हैं। इसके बाद उपखंड गा आ जाता है, जिसमें हमसे जीव वैज्ञानिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि आपका जो पेपर है तीन सेक्शन में डिवाइड होता है, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान। तो पहला है इसमें माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना तथा कार्य का संक्षेप में वर्णन कीजिए। माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना कैसी होती है, इस प्रकार बनाते हैं, इस प्रकार करके यहाँ पर आपको वो बना देते हैं और ये माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना आपकी बन जाती है। इसके बाद है शैवाल तथा कवक में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर देखिए शैवाल तथा कवक में अंतर चार नंबर में पूछा गया, तो आपको चार लाइनों में यानी कि चार अंतर कम से कम लिखने हैं। इसके बाद नेक्स्ट है स्तनधारी वर्ग के मुख्य लक्षण लिखिए, स्तनी वर्ग के उपसर्गों का उल्लेख कीजिए, यानी स्तनधारी जो वर्ग है उसके मुख्य लक्षण क्या हैं और स्तनी स्तनधारी वर्ग के उपवर्गों का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पर चार चार नंबर में आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार बारह नंबर का आपका हो जाता है लघुत्तरीय प्रश्न। इसके बाद हमको दिखता है लास्ट क्वेश्चन जो आपका दीर्घ उत्तरीय होगा। जटिल ऊतक किसे कहते हैं, पौधों में पाए जाने वाले जटिल ऊतकों की संरचना तथा कार्य का वर्णन कीजिए।
अथवा अगर आपको ये नहीं आता है तो आप दूसरा वाला कर सकते हैं, द्विबीजपत्री तथा एक बीजपत्री पौधों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट याद कर लेना है। ये आपको जरूर देखने को मिलेगा, एक बीजपत्री तथा द्विबीजपत्री में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो ये आपका क्लास नाइन्थ का साइंस एनुअल एग्जाम 2023-24 का क्वेश्चन पेपर था जो हमने आपके साथ साझा किया। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से जाकर आप लोग इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।